ओम शांति, गुड मॉर्निंग। आज हम सभी सुनेंगे 6 सितंबर 2020 के महावाक्य हैं बाबा के। अव्यक्त मुरली है, रिवाइज 16 मार्च 86 की। रूहानी ड्रिल, आज हेडिंग है मुरली का रूहानी ड्रिल, जो आत्मा ड्रिल करती है, एक्सरसाइज करती है, है ना, बुद्धि के द्वारा। जैसे वो शरीर की एक्सरसाइज करते हैं, ऐसे ये बुद्धि की एक्सरसाइज जो आत्मा करती है। तो बाबा ने कहा, बाप दादा सभी बच्चों की स्वीट साइलेंस की स्थिति को देख रहे हैं। एक सेकंड में साइलेंस की स्थिति में स्थित हो जाना, यह प्रैक्टिस कहाँ तक की है? इस स्थिति में जब चाहें तब स्थित हो सकते हैं या समय लगता है? हम्म, बाबा पूछ रहे हैं, एक सेकंड में एकदम स्वीट साइलेंस की स्थिति में स्थित हो जाएं, क्योंकि अनादि स्वरूप स्वीट साइलेंस है और आदि स्वरूप आवाज में आने का है। तो अनादि परम धाम का हमारा स्वरूप और आदि जब हम सतयुग में आए तो वहाँ आवाज में आए, लेकिन अनादि अविनाशी संस्कार साइलेंस है। तो अपने अनादि संस्कार, अनादि स्वरूप को, अनादि स्वभाव को जानते हुए जब चाहो तब उस स्वरूप में स्थित हो सकते हो। 84 जन्म आवाज में आने के हैं, इसलिए सदा अभ्यास आवाज में आने का है। लेकिन अनादि स्वरूप और फिर इस समय चक्र पूरा होने के कारण वापस साइलेंस होम में जाना है, तो अब घर जाने का समय समीप है। अब आदि मध्य अंत तीनों ही काल का पार्ट समाप्त कर अपने अनादि स्वरूप, अनादि स्थिति में स्थित होने का समय है। हाँ, अनादि पार्ट, अनादि स्वरूप, है ना, अनादि स्थिति में स्थित होने का समय है, क्योंकि अब घर चलना है ना, इसलिए इस समय यही अभ्यास ज्यादा आवश्यक है। अपने आप को चेक करो कि कर्मेंद्रिय जीत बने हैं। आवाज में नहीं आना चाहिए तो यह मुख का आवाज अपनी तरफ खींचता तो नहीं है। जितना शांत रहे उतना अच्छा है। इसी को ही रूहानी ड्रिल कहा जाता है। जब चाहे आवाज में आए, जब चाहे आवाज से परे हो जाए। तो जैसे वर्तमान समय के प्रमाण शरीर के लिए सर्व बीमारियों का इलाज एक्सरसाइज सिखाते हैं, तो इस समय आत्मा को शक्तिशाली बनाने के लिए यह रूहानी एक्सरसाइज का अभ्यास चाहिए। चारों ओर कैसा भी वातावरण हो, हलचल हो, लेकिन आवाज में रहते आवाज से परे स्थिति का अभ्यास अभी बहुत काल का चाहिए।
आवाज में रहते हुए भी फिर आवाज से परे चले जाएं, हाँ, क्योंकि हमें चलना ही है आवाज से परे की दुनिया में। शांत वातावरण में शांति की स्थिति बनाना ये कोई बड़ी बात नहीं है। अशांति के बीच आप शांत रहो, ये अभ्यास चाहिए। ऐसा अभ्यास जानते हो, चाहे अपनी कमजोरियों की हलचल हो, संस्कारों के व्यर्थ संकल्पों की हलचल हो, ऐसी हलचल के समय स्वयं को अचल बना सकते हो। वह टाइम लग जाता है, क्या कहेंगे, हम्म? क्योंकि टाइम लगना ये कभी भी धोखा दे सकता है। हाँ, आप गाड़ी चला रहे बहुत स्पीड में और अगर टाइम लग गया ब्रेक लगाने में, सामने कोई आ गया तो तो एक्सीडेंट हो जाएगा, तो धोखा खा जाएंगे ना, इसलिए पावर ब्रेक चाहिए। तो बाबा कह रहे हैं समाप्ति के समय में ज़्यादा समय नहीं मिलना है। फाइनल रिजल्ट का पेपर कुछ सेकंड और मिनटों का ही होना है, लेकिन चारों ओर की हलचल के वातावरण में अचल रहने पर ही नंबर मिलना है। चारों तरफ हलचल हो लेकिन हमारी स्थिति अचल अटोल हो। अगर बहुत काल हलचल की स्थिति से अचल बना बनने में समय लगने का अभ्यास होगा तो समाप्ति के समय क्या रिजल्ट होगी। इसलिए यह रूहानी एक्सरसाइज का अभ्यास करो। मन को जहां और जितना समय स्थित करना चाहो उतना समय वहां स्थित कर सको। फाइनल पेपर है बहुत ही सहज और पहले से ही बता देते हैं कि ये पेपर आना है, लेकिन नंबर बहुत थोड़े समय में मिलना है। स्टेज भी पावरफुल हो। देह, देह के संबंध, देह के संस्कार, व्यक्ति या वैभव, वाइब्रेशन, वायुमंडल सब होते हुए भी आकर्षित ना करें। इसी को ही कहते हैं नष्टो मोहा समर्थ स्वरूप। तो ऐसी प्रैक्टिस है, लोग चिल्लाते रहें और आप अचल रहो। प्रकृति भी, माया भी, सब लास्ट दांव लगाने के लिए अपनी तरफ कितना भी खींचे, लेकिन आप न्यारे और बाप के प्यारे बनने की स्थिति में लवलीन रहो। हम्म, इसको कहा जाता है देखते हुए ना देखो, सुनते हुए ना सुनो, ऐसा अभ्यास हो। इसी को ही स्वीट साइलेंस स्वरूप की स्थिति कहा जाता है। फिर भी बाप दादा समय दे रहा है। हम्म, अगर कोई भी कमी है तो अब भी भर सकते हो, क्योंकि बहुत काल का हिसाब सुनाया ना, क्योंकि बहुत काल की जब हम प्रैक्टिस होगी वही तो संस्कार पक्का होगा। एक दो बार किया गया काम वो नहीं पक्का होता है। एक दो बार किसी ने चोरी किया तो उसको चोर नहीं कहेंगे। हाँ, एक दो बार कभी किसी ने सिगरेट पी लिया तो चेन स्मोकर नहीं कहा जाता। तो जो उसके संस्कार पक्के हो जाते उसको फिर वो नाम दिया जाता है। तो यहाँ भी बाबा कह रहे बहुत काल के अचल अडोल स्थिति का हमें संस्कार बनाना है, है ना। बहुत समय का हमारी जब प्रैक्टिस होगी वो संस्कार फिर काम आएगा। तो अभी थोड़ा समय है, बाबा कह रहे अभी थोड़ा चांस है, इसलिए इस प्रैक्टिस की तरफ फुल अटेंशन रखो। पास विद ऑनर बनना या पास होना, ये आधार इसी अभ्यास पर है। तो ऐसा अभ्यास है। बाबा पूछ रहे समय की घंटी बजे तो तैयार होंगे या अभी सोचते हो तैयार होना है? इसी अभ्यास के कारण अष्ट रत्नों की माला विशेष छोटी बनी है। थोड़े ही देखो, इतने बड़े विश्व में से केवल आठ रतन बनेंगे। हाँ? बहुत थोड़े टाइम की है माला। जैसे आप लोग कहते हो ना, सेकंड में मुक्ति व जीवन मुक्ति का वर्षा लेना सभी का अधिकार है। तो समाप्ति के समय भी नंबर मिलना थोड़े समय की बात है, लेकिन जरा भी हलचल ना हो, बस बिंदी कहा और बिंदी में टिक जाओ। हाँ, बिंदी माना फुल स्टॉप कहा और उसमें टिक जाओ, बिंदी हिले नहीं। ऐसे नहीं कि उस समय अभ्यास करना शुरू करो, मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ, हाँ ये नहीं चलेगा। प्रैक्टिस पक्की करनी है ना। तब कहा प्रैक्टिस मेक्स a man perfect, क्योंकि सुनाया वार भी चारों ओर का होगा, लास्ट ट्रायल सब करेंगे। प्रकृति में भी जितनी शक्ति होगी, माया में भी जितनी शक्ति होगी, ट्रायल करेगी। प्रकृति भी ट्रायल करेगी कि देखे हम हिलते हैं या नहीं, तो उनकी भी लास्ट ट्रायल और आपकी लास्ट कर्मातीत कर्म बंधन मुक्त स्थिति होगी। दोनों तरफ की बहुत पावरफुल सीन होगी, वह भी फुल फोर्स, यह भी फुल फोर्स, लेकिन सेकंड की विजय, हाँ, विजय के नगाड़े बजाएगी। सेकंड की विजय विजय के नगाड़े बजाएगी। समझा लास्ट पेपर क्या है? सब शुभ संकल्प तो यही रखते भी हैं और रखना भी है कि नंबर वन आना ही है। तो जब चारों ओर की बातों में विन होंगे तभी वन बनेंगे।
हम्म, जब सब सब्जेक्ट में विन करेंगे तब तो नंबर वन आएंगे। अगर एक बात में जरा भी व्यर्थ संकल्प, व्यर्थ समय लग गया तो नंबर पीछे हो जाएगा। इसलिए सब चेक करो, चारों ही तरफ चेक करो। डबल विदेशी सब में तीव्र जाने चाहते हैं ना, इसलिए तीव्र पुरुषार्थ व फुल अटेंशन इस अभ्यास में अभी से देते रहो। समझा? क्वेश्चन को भी जानते हो और टाइम को भी जानते हो, फिर तो सब पास होने चाहिए। अगर पहले से क्वेश्चन का पता होता है तो तैयारी कर लेते हैं, फिर पास भी हो जाते हैं। आप सभी तो पास होने वाले हो ना। हम्म, बाबा ने पहले ही क्या कह दिया, आप सभी पास होने वाले हो ना। अच्छा, यह सीजन बाप दादा ने हरेक से मिलने का खुला भंडारा खोला है। आगे क्या होना है वो फिर बताएंगे। अभी खुले भंडार से जो भी लेने आए हैं वह तो ले ही लेंगे। ड्रामा का दृश्य सदा बदलता ही है, लेकिन इस सीजन में चाहे भारतवासियों को चाहे डबल विदेशियों को, सभी को विशेष वरदान तो मिला ही है। बाप दादा ने जो वायदा किया है वह तो निभाएंगे। इस सीजन का फल खाओ, फल है मिलन, वरदान। अभी सीजन का फल खाने आए हो ना, कहते बाबा की सीजन है, जा रहे मिलने। हाँ, बाप दादा को भी बच्चों को देख खुशी होती है, फिर भी साकारी सृष्टि में तो सब देखना होता है। अभी तो मौज मना लो, फिर सीजन की लास्ट में सुनाएंगे। बाबा भी क्या कह रहे हैं, हम्म, लास्ट में सब बच्चों के रिजल्ट सुनाएंगे। सेवा के स्थान भले अलग-अलग हैं, लेकिन सेवा का लक्ष्य तो एक ही है, उमंग उल्लास एक ही है। इसलिए बाप दादा सभी स्थानों को विशेष महत्व देते हैं। ऐसे नहीं एक <clears throat> एक स्थान महत्व वाला है दूसरा कम है, <clears throat> नहीं, जिस भी धरनी पर बच्चे पहुंचे हैं उससे कोई ना कोई विशेष रिजल्ट अवश्य निकलनी है। फिर चाहे कोई की जल्दी दिखाई देती, कोई की समय पर दिखाई देगी, लेकिन विशेषता सब तरफ की है। कितने अच्छे अच्छे रत्न निकले हैं। ऐसे नहीं समझना कि हम तो साधारण हैं, सब विशेष हो। अगर कोई विशेष ना होता तो बाप के पास नहीं पहुंचता। हम्म, बाबा के पास पहुंचा है, इसका मतलब वो विशेष बच्चा है, विशेषता है। लेकिन कोई विशेषता को सेवा में लगाते हैं, कोई सेवा में लगाने के लिए अभी तैयार हो रहे हैं। बाकी हैं सभी विशेष। हम्म, तो सब विशेष आत्माएं हैं, सब महारथी महावीर हो।
एक एक की महिमा शुरू करें तो बाबा कह रहे लंबी चौड़ी माला बन जाएगी। हाँ, बच्चों की विशेषता को अगर बाबा गिनना शुरू करे तो बाबा कह रहे कितनी लंबी माला बन जाएगी। शक्तियों को देखो तो हर एक शक्ति महान आत्मा, विश्व कल्याणकारी आत्मा दिखाई देगी। ऐसे हो ना, या सिर्फ अपने अपने स्थान के कल्याणकारी हो, हम्म, क्या कहेंगे? अच्छा, फिर है दूसरी मुरली है रिवाइज 19 मार्च 2000, 19 मार्च 1986 की है, 86 की। ऊपर 16 मार्च की थी, ये है 19 मार्च की, दो मुरलियां हैं। बाबा ने कहा अमृत बेला श्रेष्ठ प्राप्तियों की बेला। हाँ, अमृत बेले का बहुत महत्व, इसलिए अमृत बेला कभी मिस नहीं करना है, कुछ भी हो जाए। आज रूहानी बागवान अपने रूहानी रोज फ्लावर्स का बगीचा देख रहे हैं। ऐसा रूहानी गुलाब का बगीचा अब इस संगम युग पर ही बाप दादा द्वारा ही बनता है। बाप दादा हरेक रूहानी गुलाब के फूल की रूहानियत की खुशबू और रूहानियत के खिले हुए पुष्पों की रौनक देख रहे हैं। खुशबूदार सभी हैं, लेकिन किसकी खुशबू सदा काल रहने वाली है और किसकी खुशबू थोड़े समय के लिए रहती है। कोई गुलाब सदा खिला हुआ है और कोई कब खिला हुआ कब थोड़ा सा धूप व मौसम के हिसाब से मुरझा भी जाते हैं। जैसे वो फूल होते हैं ना, तो मुरझा भी जाते हैं। तो ऐसे यहाँ पता चला परिस्थिति की धूप आई, कोई बात आई तो मुरझा भी जाते हैं। लेकिन है फिर भी रूहानी बागवान के बगीचे के रूहानी गुलाब। कोई कोई रूहानी गुलाब में ज्ञान की खुशबू विशेष है, कोई में याद की खुशबू विशेष है, तो कोई में धारणा की खुशबू विशेष है और कोई में सेवा की खुशबू विशेष है। कोई कोई ऐसे भी हैं जो सर्व खुशबू से संपन्न है चारों सब्जेक्ट में। तो बगीचे में सबसे पहले नज़र किसके ऊपर जाएगी? जिसकी दूर से ही खुशबू आकर्षित करेगी, उस तरफ ही सबकी नज़र पहले जाती है। तो रूहानी बागवान सदैव सभी रूहानी गुलाब के पुष्पों को देखते हैं। हाँ, बागवान किसको देखेगा? जो रूहानी गुलाब के फूल हैं, लेकिन नंबरवार प्यार भी सभी से है, क्योंकि हर एक गुलाब पुष्प के अंदर बागवान प्रति अति प्यार है।
है ना? मालिक से पुष्पों का प्यार है। शिव बाबा से तो हर बच्चे का प्यार है और मालिक का पुष्पों से प्यार है। फिर भी शोकेस में सदा रखने वाले रूहानी गुलाब वही होते हैं जो सदा सर्व खुशबू से संपन्न है। सर्व खुशबू कौन सी? ज्ञान की, योग की, धारणा की और सेवा की, चारों में फुल पास है ना। वो शोकेस में रखने वाले रूहानी गुलाब हैं और सदा खिले हुए हैं, मुरझाए हुए कभी नहीं। रोज अमृत वेले बाप दादा स्नेह और शक्ति की विशेष पालना से सभी रूहानी गुलाब के पुष्पों से मिलन मनाते हैं। हाँ, बाबा किससे मिलन मनाते हैं? हाँ, रूहानी गुलाब के पुष्पों से। अमृत वेला विशेष प्रभु पालना की वेला है। अमृत वेले विशेष परमात्मा मिलन की वेला है। रूहानी रूह रूहान करने की बेला है। अमृत वेले भोले भंडारी के वरदानों के खजानों से सहज वरदान प्राप्त होने की वेला है। तो जो गायन है ना, मन इच्छित फल प्राप्त करना, ये इस समय अमृत वेले के समय का गायन है। बिना मेहनत के खुले खजाने प्राप्त करने की बेला है। ऐसे सुहावने समय को अनुभव से जानते हो ना, तो अनुभवी ही जाने। इस श्रेष्ठ सुख को, श्रेष्ठ प्राप्तियों को तो बाप दादा सभी रूहानी गुलाब को देख देख हर्षित हो रहे हैं। बाप दादा भी कहते हैं, वाह मेरे रूहानी गुलाब, आप वाह वाह के गीत गाते तो बाप दादा भी यही गीत गाते। समझा? मुरलियां तो बहुत सुनी हैं, सुन सुन कर संपन्न बन गए हो। अभी महादानी बन बांटने के प्लान बना रहे हो। हम्म, ये उमंग बहुत अच्छा है। आज यूके अर्थात ओके रहने वालों का टर्न है। यूके अर्थात ओके। डबल विदेशियों का एक शब्द सुन करके बाप दादा सदा मुस्कुराते रहते हैं। कौन सा? Thank you. Thank you करते हुए बाप को भी याद करते रहते हैं, क्योंकि सबसे पहले शुक्रिया दिल से बाप का ही मानते हैं। तो जब किसी को भी थैंक यू करते तो पहले बाप याद आएगा ना। ब्राह्मण जीवन में पहला शुक्रिया स्वतः ही बाप के प्रति निकलता है।
उठते बैठते अनेक बार थैंक यू कहते हो। ये भी एक विधि है बाप को याद करने की। घड़ी घड़ी हम शायद शुक्रिया करें, हाँ थैंक यू करें, तो ये भी क्या है, बाबा को याद करने की विधि है। कितना सरल देखो बाबा ने बना दिया। यूके वाले सर्व भिन्न भिन्न हद की शक्तियों वालों को मिलाने के निमित्त बने हुए हैं। अनेक प्रकार के नॉलेज की शक्तियां हैं, भिन्न भिन्न शक्ति वाले, भिन्न भिन्न वर्ग वाले, भिन्न भिन्न धर्म वाले, भाषा वाले, सभी को मिलाकर एक ही ब्राह्मण वर्ग में लाना, ब्राह्मण धर्म में, ब्राह्मण भाषा में आना। ब्राह्मणों की भाषा भी अपनी है, जो नए समझ भी नहीं सकते कि क्या बोलते हैं। तो ब्राह्मणों की भाषा, ब्राह्मणों की डिक्शनरी ही अपनी है, है ना। तो यूके वाले सभी को एक बनाने में बिजी रहते हो ना। संख्या भी अच्छी है और स्नेह भी अच्छा है। हर एक स्थान की अपनी अपनी विशेषता तो है ही है, लेकिन आज यूके का सुना रहे हैं। यज्ञ स्नेही, यज्ञ सहयोगी, यह विशेषता अच्छी दिखाई देती है। हर कदम पर पहले यज्ञ अर्थात मधुबन का हिस्सा निकालने में अच्छे नंबर में जा रहे हो, है ना। तो ये बहुत ज़रूरी है, जहाँ भी हम कदम रखें, जो भी काम शुरू करें, पहले एक हिस्सा मधुबन के लिए ज़रूर निकालें। डायरेक्ट मधुबन की याद एक स्पेशल लिफ्ट बन जाती है। हर कार्य में, हर कदम में मधुबन अर्थात बाप की याद है, या बाप की पढ़ाई है, या बाप का ब्रह्मा भोजन है, या बाप से मिलन है। हम्म, तो ऑटोमेटिक कौन याद आता है? हम्म, मधुबन स्वतः ही बाप की याद दिलाने वाला है। इसलिए बाबा कहते मधुबन के निमित्त जो भी करते हैं तो देखो हमारा भी भाग्य बनता है। कहाँ भी रहते मधुबन की याद आना अर्थात विशेष स्नेह लिफ्ट बन जाता है। चढ़ने की मेहनत से छूट जाते, सेकंड में स्विच ऑन किया और पहुंचे। हम्म, बाप दादा को और कोई हीरे मोती तो चाहिए नहीं, बाप को स्नेह की छोटी वस्तु ही हीरे रत्न है। इसलिए सुदामा के कच्चे चावल गाए हुए हैं। देखो हीरा मोती नहीं लिया, कच्चे चावल ही खा लिया, दिखाते ना भगवान को। इसका भाव अर्थ यही है कि स्नेह की छोटी सी सुई में भी मधुबन याद आता है। इसलिए मधुबन जाते देखो दादियां सबसे पहले दिन ही गिफ्ट जरूर देती हैं, है ना। जब जब उसको यूज़ करेंगे तो मधुबन याद आएगा। हम्म?
तो वह भी बहुत बड़ा अमूल्य रत्न है, क्योंकि स्नेह का दाम है। वैल्यू स्नेह की है, चीज की नहीं। अगर कोई वैसे ही भल कितना भी दे देवे लेकिन स्नेह नहीं है तो उसका जमा नहीं होता है, और स्नेह से थोड़ा भी जमा करे तो उनका पदम जमा हो जाता है। हाँ, कोई करोड़ दे आए लेकिन भावना नहीं है, प्यार नहीं है, तो उसका जमा थोड़ी होगा, वो तो फिर अपना घमंड आ जाता, मैंने इतना किया। तो बाप को स्नेह पसंद है। तो यूके वालों की विशेषता यज्ञ स्नेही, यज्ञ सहयोगी आदि से रहे हैं। यही सहज योग भी है, सहयोग सहज योग है। सहयोग का संकल्प आने से भी याद तो बाप की रहेगी ना, तो सहयोगी सहज योगी स्वतः ही बन जाते हैं। योग बाप से होता, मधुबन अर्थात बाप दादा से। तो सहयोगी बनने वाले भी सहज योग की सब्जेक्ट में अच्छे नंबर ले लेते हैं। दिल का सहयोग बाप को प्रिय है, इसलिए यहाँ यादगार भी दिल वाला मंदिर बनाया है, है ना। तो दिल वाला बाप को दिल का स्नेह, दिल का सहयोग ही प्रिय है। छोटी दिल वाले छोटा सौदा कर खुश हो जाते हैं और बड़ी दिल वाले बेहद का सौदा करते हैं। फाउंडेशन बड़ी दिल है तो विस्तार भी बड़ा हो रहा है। जैसे कई जगह पर वृक्ष देखे होंगे तो वृक्ष की शाखाएं भी तना बन जाती हैं। तो यूके के फाउंडेशन से तना निकला, शाखाएं निकली, है ना। जैसे वो कल होता है ना बरगद का पेड़, तो उसकी जो जड़ें हैं वो मेन जड़ कहाँ पता ही नहीं, तो हवाई जड़ों से वो तना ही बन जाता। फिर देखो जाके वो शाखाएं जाके नीचे फिर वापस पहुंच जाती जमीन में, तो देखो वो फिर बन जाती, बड़ी बड़ी तना बन जाती है। तो ऐसी बाबा कह रहे यूके फाउंडेशन से तना निकला, शाखाएं निकली, अब वो शाखाएं भी तना बन गई, उस तना से भी शाखाएं निकल रही हैं। हाँ, एक जैसे सेंटर बना, उससे छोटा सेंटर बना, उस छोटे ने फिर दूसरे को बनाया, तो देखो शाखाओं पे शाखाएं निकलती जा रही, वो तना बनता जा रहा। जैसे ऑस्ट्रेलिया निकला, अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका निकल निकले, सब तना बन गए। और हर एक तना की शाखाएं भी अच्छी तरह से वृद्धि को पा रही हैं, क्योंकि फाउंडेशन स्नेह और सहयोग के पानी से मजबूत है, इसलिए विस्तार भी अच्छा है और फल भी अच्छे हैं।
अच्छा, मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार नमस्ते और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, बेहद दिल से शुक्रिया। आज मीठे बाबा का वरदान है देह भान का त्याग कर हाँ, पोधी बनने वाले निर्माण चित्त भव। बाबा क्या कह रहे हैं? देह भान का त्याग करना सबसे बड़ा त्याग देह अभिमान का, ये छूटना बहुत मुश्किल है। इसकी प्रैक्टिस बाबा कहते हैं रोज करना। हाँ, देह अभिमान ना आए ये हमें ध्यान रखना है, क्योंकि देह अभिमान से कितने नुकसान है। बाबा भी भूलता, कितने सारे पांचों विकार प्रवेश हो जाते हैं। इसलिए देह भान से हमें दूर रहना है। तो बार बार ये प्रैक्टिस करनी होगी तभी देह अभिमान खत्म होगा। हाँ, कि मैं आत्मा हूँ, शिव बाबा का बच्चा हूँ। तो देह भान का त्याग कर पोधी बनने वाले निर्माण चित्त भव। जो बच्चे देह भान का त्याग करते हैं उन्हें कभी भी क्रोध नहीं आ सकता, क्योंकि क्रोध आने के दो कारण होते हैं। एक, जब कोई झूठ बोलता है, नहीं कहेंगे झूठ से मैं बहुत नफरत है। और दूसरा, जब कोई ग्लानि करता है। यही दो बातें क्रोध को जन्म देती हैं। तो ऐसी परिस्थिति में निर्माण चित्त के वरदान द्वारा अपकारी पर भी उपकार करो, गाली देने वाले को भी गले लगाओ, है ना, उसकी हम ग्लानि नहीं करें। निंदा करने वाले को सच्चा मित्र मानो, तब कहेंगे कमाल। हम्म, जो निंदा करे हम उसको गले लगाएं, हाँ, तो बाबा कहते तब है कमाल। जब ऐसा परिवर्तन दिखाओ तब विश्व के आगे प्रसिद्ध होंगे। और आज का स्लोगन है, मौज का अनुभव करने के लिए माया की अधीनता को छोड़ स्वतंत्र बनो। हम्म, किसको छोड़ना है? माया की अधीनता को छोड़ना है।
तो स्वतंत्र बन जाएंगे। और आज दादी जी की हम सब शिक्षाएं रोज सुनते हैं, तो मीठी दादी ने कहा कभी भी अपना माथा क्यों क्या के प्रश्नों में गरम नहीं करो, दिमाग को शीतल कुंड बनाओ, शीतल काया वाले योगी बनो। भले तुम्हें गिराने के लिए कोई ने गड्ढा खोदा हो, लेकिन तुम अगर सच्चे हो, तुम्हारे दिल में सबके प्रति शुभ भावना है, तो बाबा तुम्हारी रक्षा करेगा, है ना। वो आत्मा तुम्हारे लिए अशुभ सोच रही, लेकिन आपके अंदर उसके प्रति शुभ भावना है, तो बाबा तुम्हारी रक्षा करेगा। तुम्हारे अंदर कभी भी अशुभ भावना हो, किसी को श्राप देने वाले दुर्वासा नहीं बनो। राजयोगी कभी दुर्वासा नहीं बन सकते। नेक्स्ट है, बाबा की श्रीमत है बच्चे तुम क्षीर खंड होकर रहो, स्वप्न में भी लून पानी नहीं होना। अगर कोई लून पानी होते हैं तो ब्रह्मा कुमार कुमारी कहला नहीं सकते। मेरा काम है दूध चीनी होकर रहना। अगर मेरे में नमक खारापन होगा तो दूसरे में भी, मेरे ऊपर दूसरे भी नमक डालेंगे। सदा क्षीरखंड रहना माना एकता में, यूनिटी में रहना। पढ़ाई छोड़ना माना लूला लंगड़ा बनना। तो पढ़ाई नहीं छोड़नी है। हाँ? अच्छा, ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।